Hi guys welcome to my channel once again so friends Indian market में वीवो कंपनी ने अपनी दो नए स्मार्टफोन Vivo V29 और Vivo V29 Pro को लॉन्च कर दिया है, जो कि दोस्तों कंपनी के बढ़िया स्मार्टफोन हैं। इनके अंदर आपको बढ़िया फीचर्स मिलते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इन दोनों ही स्मार्टफोन को कंपेयर करके बताएँगे कि ये दोनों ही स्मार्टफोन एक दूसरे से कितने अलग हैं और इन दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको कौन कौन से फीचर्स एक जैसे देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं इन दोनों ही स्मार्टफोन के लुक और इनके डिज़ाइन के साथ। तो दोस्तों, दोनों ही स्मार्टफोन के लुक और इनके डिज़ाइन के अंदर आपको Difference देखने को नहीं मिलेगा। दोनों ही स्मार्टफोन बिल्कुल एक जैसे हैं। दोनों ही स्मार्टफोन के बैक साइड में आपको ट्रिपल कैमरा सेंसर देखने को मिल जाएगा, जिसके साथ ही आपको रिंग एलईडी फ्लैश लाइट भी देखने को मिलेगी। इसके साथ ही इन दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको सेंटर पंचोल कटआउट वाली कर्व डिस्प्ले भी देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों, लुक और डिज़ाइन के मामले में दोनों ही स्मार्टफोन बिल्कुल सिमिलर हैं, जो कि आप वीडियो में देख भी सकते हैं। बाकी दोस्तों, अगर इनके फीचर्स के बारे में बात करें तो दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन के डिज़ाइन की तरह ही इन दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको काफ़ी सारे फीचर्स भी एक जैसे ही देखने को मिलते हैं। जैसे दोस्तों अगर इनकी डिस्प्ले के बारे में बात करें तो दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको 6.78 इंच की full HD curve OLED display provide कराई है, जो कि 120 Hz रिफ्रेश रेट के सपोर्ट के साथ आती है और इनके अंदर आपको 1300 nits पीक ब्राइटनेस का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों डिस्प्ले के मामले में इन दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको Difference नहीं मिलता। दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ने एक ही साइज़ की एक जैसी डिस्प्ले प्रोवाइड कराई है और इन दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिल जाएगा। अगर दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन के कैमरा सेंसर के बारे में बात करें तो दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको ट्रिपल कैमरा सेंसर देखने को मिलते हैं। दोस्तों Vivo V29 smartphone के अंदर आपको कंपनी ने 50 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल का रियर कैमरा और 50 मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा प्रोवाइड कराया है। जबकि दोस्तों इसके प्रो वर्जन के अंदर आपको 50 मेगापिक्सल, 12 मेगापिक्सल और 8 मेगापिक्सल का रियर कैमरा और 50 मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। तो दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन के मेन कैमरा के अंदर आपको Difference देखने को नहीं मिलता। दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको सेल्फी कैमरा भी 50 मेगापिक्सल का मिलता है और इनका प्राइमरी कैमरा सेंसर भी आपको 50 मेगापिक्सल का ही देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों Vivo V29 Pro smartphone के अंदर आपको अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा 12 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाता है, जो जिससे दोस्तों आपकी पिक्चर्स क्वालिटी काफी इंप्रूव होने वाली है और इन दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको OIS का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वैसे देखा जाए तो दोस्तों कैमरा के मामले में दोनों ही स्मार्टफोन लगभग सिमिलर से हैं, लेकिन दोस्तों पिक्चर्स क्वालिटी के मामले में इनके अंदर आपको Difference देखने को मिल सकता है। चलिए दोस्तों बात करते हैं इन दोनों ही स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में। तो दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको मेन Difference इनके प्रोसेसर के अंदर देखने को मिलेगा, क्योंकि दोस्तों Vivo V29 5G smartphone के अंदर आपको कंपनी ने ओक्टा कोर प्रोसेसर के साथ स्नैपड्रैगन सात सौ अठहत्तर जी का चिपसेट दिया है और यह स्मार्टफोन Android 13 ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर काम करता है। जबकि दोस्तों इसके प्रो वर्जन के अंदर आपको कंपनी ने MediaTek Dimensity 8200 का चिपसेट प्रोवाइड कराया है और यह स्मार्टफोन भी Android 13 ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर काम करता है। तो दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको अलग अलग चिपसेट देखने को मिलेगा। प्रोसेसर के मामले में Vivo V29 Pro smartphone ज्यादा बढ़िया है। इसके अंदर आपको मीडियाटेक का एक बढ़िया और अच्छा पावरफुल चिपसेट देखने को मिल जाता है, जो कि आपको काफी बढ़िया गेमिंग परफॉर्मेंस देने वाला है, क्योंकि दोस्तों यह चिपसेट है फोर नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस्ड एक बढ़िया और अच्छा चिपसेट है। चलिए दोस्तों बात करते हैं इन दोनों ही स्मार्टफोन के वेरिएंट के बारे में। दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन को कंपनी ने मार्केट में आठ जीबी और बारह जीबी रैम के साथ लॉन्च किया है, जिसके साथ आपको एक सौ अट्ठाईस जीबी और दो सौ छप्पन जीबी का इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों Vivo V twenty nine Pro smartphone के अंदर आपको एक सौ अट्ठाईस जीबी रैम वाला वेरिएंट देखने को नहीं मिलता। तो दोस्तों मार्केट में दोनों ही स्मार्टफोन आपको दो दो वेरिएंट में देखने को मिल जाते हैं। अगर दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में बात करें तो दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन की बैटरी के अंदर भी आपको Difference नहीं मिलता। दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको 80 वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली छियालीस सौ एम एच की पावरफुल बैटरी देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों इनकी बैटरी और फास्ट चार्जर के अंदर भी आपको Difference नहीं मिलता। दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको बिल्कुल एक जैसा पावर बैकअप मिलने वाला है। तो दोस्तों कुल मिलाकर देखा जाए तो दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको मेन Difference इनके प्रोसेसर के अंदर ही देखने को मिलता है। बाकी फीचर्स के मामले में दोनों ही स्मार्टफोन बिल्कुल सिमिलर हैं। बाकी दोस्तों अगर इनके प्राइस के बारे में बात करें तो दोस्तों Vivo V29 smartphone का शुरुआती वेरिएंट आपको लगभग तैंतीस हजार रुपये में मिलता है। तो दोस्तों Vivo V29 Pro smartphone का शुरुआती वेरिएंट आपको लगभग चालीस हजार रुपये में मिलता है। तो दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन के प्राइस के अंदर आपको काफी Difference मिलता है, लेकिन दोस्तों इनके फीचर्स के अंदर आपको Difference इतना ज्यादा देखने को नहीं मिलता। बाकी दोस्तों आप इनमें से कौन सा स्मार्टफोन खरीदना पसंद करेंगे हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। और यदि आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।